गुड मॉर्निंग मॉडर्न स्टार आज हम आपको हिंदी पढ़ा रहे हैं। क्लास फ़र्स्ट के बच्चे जल्दी से अपनी हिंदी की बुक ओपन करेंगे। Page number fifty one. Okay student, देखिए कल मैंने आपको इस पार्ट के बारे में समझाया था। आपका पार्ट है फोर्टीन और फोर्टीन पार्ट में ये यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, आहा की मात्रा। तो हम इस पार्ट से आहा की मात्रा को सीखे थे और थोड़ा ही सीखे थे क्योंकि आज हम उसके आगे पढ़ने जा रहे हैं। और हमारा पार्ट क्या है, सने शने याद करो। तो शने शने में क्या है, आहा की मात्रा है। शनेह शनेह मीन्स क्या होता है, धीरे धीरे। ओके स्टूडेंट्स, कल हमने आपको दस शब्द दिए थे लिखने के लिए और बच्चों ने बहुत ही अच्छा लिखा था। बहुत ही इंटेलिजेंट हैं आप लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब आज जो है हम आपको यहाँ पर ये स्टोरी है, देखिए यहाँ पे एक पिक्चर बनी हुई है ना, इसी पिक्चर से ये स्टोरी है और हम इसको कहानी को पढ़ेंगे। ये हमारे पाठ की कहानी है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे तो वही लिखा हुआ है, सने शने याद करो। अब इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रातः काल छह बजे उठना चाहिए। हम्म अब जो है यहाँ पे देखिए पेरेंट्स हैं ना, ये अपने बच्चे को समझा रहे हैं। ये हम फिगर देख के भी स्टोरी अच्छे से पढ़ सकते हैं। प्रातः काल छह बजे उठना चाहिए। दूसरी लाइन है क्या, माता पिता को नमः करना चाहिए। नमः मीन्स क्या होता है, नमस्ते, प्रणाम करना चाहिए। हमें अपने पेरेंट्स का प्रणाम करना चाहिए, माता पिता को नमः करना चाहिए। फिर क्या है, सूरज को नमः करना चाहिए। सूरज को भी हम प्रणाम करते हैं, नमस्ते करते हैं, सूरज भगवान होते हैं ना। और फिर उसके बाद क्या है हमारी लाइन, पाठ को शनैः शनैः याद करना चाहिए। जो हमारा पाठ है उसे धीरे धीरे याद करना चाहिए। और क्या लिखा हुआ है, पुनः पुनः दोहराना चाहिए। पुनः पुनः मीन्स क्या होता है, बार बार। तो आहा की मात्रा लग गई है ना, पुनः पुनः दोहराना चाहिए, क्योंकि जब हम कोई चीज़ बार बार रिवाइज करते हैं तो वो मुझे अच्छे से लर्न हो जाती है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग ऐसे ही करते होंगे। और ये हमारी लास्ट लाइन है, किसी को दुख नहीं देना चाहिए और किसी को दुख नहीं देना चाहिए। कभी ऐसे काम ना करो जिसे पेरेंट्स को दुख हो। जो हमारे मम्मी पापा बोलेंगे, हमें वही काम करना चाहिए। अगर वो बोलते हैं हमें पढ़ने के लिए तो हमें तुरंत पढ़ाई पर अपना ध्यान देना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो हमारा पाठ पढ़ाने का इसमें यह वो है कि आप जो है आहा की मात्रा सीखें कि यहाँ पर आहा की मात्रा कहाँ कहाँ लगाई गई है। और यही आपका जो है आज का होमवर्क है। आपको जो है एक पेज सुलेख लिखना है। ये जो है आपकी वो कितनी लाइन है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन में आपको सुलेख अपनी कॉपी में लिख के अच्छी हैंड राइटिंग में सेंड करना है homework. That is your homework. Okay student, thank you.